हम सुप्रिम कोर्ट का इस महां फैंसलह से कश हैं और सुप्रिण कोट का बहुत बहुत दन्यवाद करते हैं और वाजबसकार से और स्री नैप सानी जे मुख्यमंत्री जी से ये अपील करते हैं कि इस आरक्षन को ज़दी सी ज़दी लागू करो अपने SC-ST Act के बारे में SC-ST आरक्षन के बारे में फैंसला दिया है इससे SC और SC समाज में बहुत ही परसंता है Home Supreme Court का तैदिल से धन्यवाद करते हैं और जो और ने फैंसला दिया वो SC और स्ट समाज के लिए अमरीज साबिद होगा अरक्षन को लेकर बड़े-बड़े सवाल जो है उठाए जाते हैं जर्म कर्षन Supreme Court में ये मुद्दा 25 साल से चल रहा था तो 25 साल बाद स्ट स्ट समाज को ये फैंसला दिया है कि जो वन्चित जाती हैं उनको अरक्षन का लाब दिया जाए तो कुछ दिनों पहले हर्याना सरकार के मुख्यमंत्री जी ने हर्याना में एक मीटिंग की दी डियासी समाज की तो वहाँ उन्होंने ये कहा था कि जो भी Supreme Court का फैंसल होगा मैं तुरंत उसको लाबू कर दूँगा तो हमारी मुख्यमंत्री नेव सेनी जी से ये अमगवार लगाते हैं कि इसको जल्दी से जल्दी लागू किया जाए क्योंकि डियासी समाज की जो भी 46 बरादरियां हैं वो 90% भाजबा को वोट कर रही हैं अगर मुख्यमंत्री जी इसको लागू करते हैं तो ये 100% पे पहुंच जाएगा और हर्याना सरकार में भाजबा की तीसरी बार सरकार बनाने से कोई नहीं रोग सकता क्योंकि ये बरादरियां भाजबा को 10 साल से वोट कर रही हैं और स्पोर्ट भी कर रही हैं तो अगर भ हाजबा की सरकार हर्याना में तीसी बार बने